हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे door mat, paidan भी बोलते हैं। ये बहुत ही बनाने में इजी है फ्रेंड्स और इसका लुक भी बहुत ही सुंदर आता है। आप कहीं भी इसको ले जा भी सकते हो या आप बेड के पास सर्दियों में बिछा भी सकते हो, गर्म रहता है। तो आप कोई भी पुरानी साड़ी या दुपट्टा लेना है और उससे आप ये door mat बना सकते हो। मैंने ये साड़ी ली है, मैं साड़ी से बना रही हूँ। आप साड़ी की जगह अगर आपके पास बेडशीट है, बेडशीट से भी आप बना सकते हो। और कोई भी घर के पुराने कपड़े हैं, दुपट्टे हैं, पुरानी साड़ियाँ हैं, वो आप इसमें डाल सकते हो। तो ऐसे हमें, मैं साड़ी का बना रही हूँ तो देखिए दो लेयर हमारी ऊपर रहेंगी, मतलब दो पार्ट्स ऊपर रहेंगे और दो पार्ट्स हमारे नीचे रहेंगे, क्योंकि साड़ी पतली है इसलिए मैं इसको डबल कर रही हूँ। तो चार पार्ट्स लेने हैं। अगर आप साड़ी का बना रहे हो तो दो आपके ऊपर की साइड आएंगे और दो आपके नीचे की साइड पार्ट्स रहेंगे, नहीं तो फिर मजबूत नहीं रहेगा, पतला रहता है ना साड़ी का, इसलिए हमें दो लेना है ऊपर और दो नीचे। तो ये देखिए मैंने चार पार्ट्स कर लिए हैं। इसका साड़ी का मैंने पल्लू निकाल दिया है। आप जितना बड़ा चाहो उतना कर सकते हो। आपको छोटा करना है छोटा भी बना सकते हो, आपको चटाई बनानी है बेड के पास बिछाने के लिए वो भी बना सकते हो। तो ये देखिए मैंने चार पार्ट्स कर लिए। अब इधर ये मेरी बंद साइड है और इस साइड भी बंद साइड है, इसको हम कट कर लेंगे क्योंकि हम फिर चौड़ाई में अपनी सिलाई करेंगे, तो इसलिए ये चौड़ाई में है मेरा इधर बंद, तो इसको मैं कट कर लेती हूँ ऐसे। अब ये चार पार्ट्स हो गए और इस साइड में भी कट कर ले कर लूँगी मैं, तो यहाँ भी चार पार्ट्स हो जाएंगे। अब अब इसमें देखिए ये चार पार्ट्स हैं मेरे, दो ऊपर आ जाएंगे हमारे और दो नीचे रहेंगे। अब इसमें हम पूरे में ये हिले ना, इसके लिए हम इसमें क्लोथ पिन लगाएंगे। हमें क्लोथ पिन लगाना है, नहीं तो ये हमारी साड़ी है ये इधर उधर पूरा हिल जाएगी। इसमें हमें सिलाई करनी है, इसलिए पहले से ही हम इसमें पूरी में क्लोथ पिन लगा लेते हैं, फिर ये हमारा जैसे है वैसे की वैसी ही रहेगी। और ऐसे एक एक इंच पे आप स्केल से इसमें लाइन लगाना है। ये देखिए मैं लगा रही हूँ ऐसे, आप एक इंच से ज़्यादा भी लगा सकते हो, मैं एक इंच की लगा रही हूँ ये, आप डेढ़ इंच की भी लगा सकते हो, दो की भी लगा सकते हो। मैंने एक एक इंच की लगाई है। अब जो ये हमने लम लाइन लगाई है, इसी इन्हीं लाइनों पे हमें सिलाई करनी है और चौड़ाई में सिलाई करनी है। देखिए अब इसमें जो आपके कोई भी पुरानी साड़ी है, दुपट्टा है, आप इसमें डाल सकते हो, लेकिन साड़ी और दुपट्टा जो है वो डालोगे इसके अंदर तो इजी तरीके से डल जाएगा। जैसे कोई पुराना और कपड़ा डालोगे तो वो थोड़ा हार्ड रहता है। तो ये देखिए कितना डालना है, ये मैंने बारह इंच का पीस लिया है और इसको फोल्ड कर लूँगी मैं। ये लंबा था मेरा ये कपड़ा, इसलिए मैंने दो रखा है। आपके पास मान लो लंबा नहीं है तो दो पीस ले लेना बारह बारह इंच का। और ऐसे इसको गोल करना है इस तरीके से।
इस तरीके से गोल करके और फिर इसमें हम ऊपर अपनी जो सेफ्टी पिन होती है उसी सेफ्टी पिन से इसको डालेंगे हम अपने इसके पार्ट्स के अंदर। तो ये देखिए मैंने सेफ्टी पिन लगा ली है। आपके पास दुपट्टा है तो दुपट्टे का भी इसी तरीके से आपको गोल करना है और ऐसे दो पार्ट्स हमारे ऊपर रह गए और दो पार्ट्स नीचे रह गए, दोनों पार्ट्स में बीच में डालना है। ये देखिए ऐसे, और आराम से इजी साड़ी और दुपट्टे का तो इजी तरीके से डल जाएगा फ्रेंड्स। थोड़ा सा जैसे आप कोई बेडशीट का डाल रहे हो वो आपको हार्ड लगेगा, तो ऐसे उभरा हुआ भाग आना चाहिए। देखिए जैसे उभरा हुआ आ रहा है, अगर आपका जैसे कम हो रहा है तो इसमें पट्टी थोड़ा सा और डाल लेना। मेरा इसी में देखिए ये हो गया है, ऐसे उभरा हुआ आ रहा है, तो जो उभरा हुआ आता है उसका लुक सुंदर आता है। ये देखिए ऐसे ऐसे डाल लेना है और इसको पीछे से ऐसे करोगे तो ये ऐसे पीछे हो जाएगा। और फिर जो ये हमारी एक्स्ट्रा पट्टी है अब एकदम बराबर कर लेना है। और अब जो एक्स्ट्रा पट्टी है इसको हम कट कर देंगे। देखिए ऐसे कट कर लेना, थोड़ा सा आगे से कट करना है क्योंकि बाद में हम इस पे सिलाई भी करेंगे। तो देखिए मैंने थोड़ा छोड़ के फिर अब ऐसे ही हम अपनी दूसरी पट्टी डालेंगे जो हमने पहले रोल करी की थी साड़ी के पीस को, वैसे ही मैंने गोल करके इसमें डाल लिया है सेफ्टी पिन से। देखिए ऐसे दूसरी डाल ली है मैंने पट्टी। ऐसे ही आपको सारी जितनी भी हमारे हमने सिलाई की है, ये लाइनें हैं, उसमें पूरे में हमें ऐसे राउंड कर करके ये गोल पट्टी ये डालनी है। आप साड़ी का भी डाल सकते हो पुरानी, या आपका पास कोई दुपट्टा है उसका भी डाल सकते हो। बहुत ही मतलब आपके जो कपड़े हैं वो भी इसमें हो जाएगा, नहीं तो हमारे पुराने कपड़े फेंकने का झंझट रहता है कि कहाँ फेंकना है, वो इसमें हमारा पूरा साड़ी दुपट्टे सब इसमें एडजस्ट हो जाएंगे और बहुत ही सुंदर फिर बनती है। ऐसे ही हम सब में डाल लेंगे, जैसे इन दो में डाला है, ये देखिए मैंने पूरे में डाल लिया है, बहुत ही सुंदर लग रहा है फ्रेंड्स देखिए। और दोनों साइड में मैंने इधर भी और इस साइड में भी एक इंच छोड़ा है, हम बाद में पट्टी लगाएंगे, अगर इन दोनों साइड में हम डाल देंगे तो फिर सिलाई नहीं होगी। और इधर भी हमें अब सिलाई करनी है, दोनों साइड में सिलाई कर लेंगे। देखिए मैंने इधर सिलाई कर ली है और इधर भी सिलाई कर ली है। अब हम सिलाई करने के बाद में जो अब हम ये एक्स्ट्रा पट्टियाँ हैं, जो ये कतरन निकली हुई है बाहर की साइड में, इनको कट कर देंगे और इस साइड में भी कट कर देंगे। पहले सिलाई करनी है किनारे पे, उसके बाद सिलाई भी हो जाएगी आसानी से। अब ये देखिए मैंने दोनों साइड में तो ये मैंने कट कर दिया है। अब इसमें हम लगाएंगे पट्टी। आप कोई भी कलरफुल आपकी पट्टी ले सकते हो मैचिंग की, इनमें हम पट्टी अटैच करेंगे। तो ये देखिए मैंने ये पट्टी ली है, ये पट्टी मैं इसमें अटैच करूँगी।
तो ये पट्टी मैंने चार इंच चौड़ी रखी है, आप पाँच इंच भी रख सकते हो, चार इंच भी रख सकते हो। मैंने चार इंच ही रखा है और इस ऐसे इस पर सिलाई करना है इस तरीके से। तो इस साइड की और इस साइड की ये दो पट्टी हम पहले अटैच करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो पट्टी अटैच कर ली है मेरी, इस साइड में भी और इस साइड में भी। अब इसको हम उधर पलट लेंगे इस साइड में, इस पट्टी को जो हमने लगाया है दोनों साइड में पट्टी। इस पट्टी को ऐसे पलट के एक फोल्ड करके फिर हम दूसरा फोल्ड कर देंगे ऐसे और सिलाई कर देंगे। ऐसे सिलाई करनी है दोनों साइड में, इधर भी इस पट्टी की। इससे हमारे दुपट्टे का सबका reuse भी हो जाता है। ये देखिए मैंने दोनों पट्टी अटैच कर ली है अपनी। अब सेम साइज़ की चार इंच की हमें और पट्टी लेनी है इन दो साइड में और लगाने के लिए। लेकिन इसमें हम आगे से देखिए मैंने फोल्ड कर रखा है इसको पट्टी को, यहाँ फोल्ड करना है और वो दूसरी साइड भी फोल्ड करना है और फिर ऐसे हम पलट लेंगे। तो ये देखिए ये मैंने दो पट्टी कर ली है यहाँ पे ऐसे। ये देखिए इस शुरू में मैंने इसको फोल्ड कर रखा है, ये देखिए यहाँ से, फिर इसको एक फोल्ड करके फिर ऐसे दूसरा फोल्ड करके हम इसको भी अटैच कर देंगे, इस पर सिलाई कर देंगे। तो ये हमारी देखिए अब चारों पट्टी लग गई है। बहुत ही सुंदर लुक आया फ्रेंड्स इसका। बनाने में भी बहुत ही ईजी है। इसको आप कितनी भी बड़ी बना सकते हो, आप कहीं भी इसको ले जा सकते हो, बिछा सकते हो। सर्दियों में आप खाना बच्चे खा रहे हैं तो वहाँ भी आप रूम में बिछा सकते हो, गर्म भी रहेगा फर्श पे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो फ्रेंड्स लाइक और सब्सक्राइब।